Hello guys, welcome back to my channel. और आज बिना टाइम वेस्ट करे मैं आपसे बात करने वाला हूँ। थंबनेल आप देख के समझ ही गए होंगे कि commercial to private, private to commercial vehicle कैसे होते हैं। जो मेरे भाई कैब ओनर्स हैं या कैब ड्राइवर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, गाड़ी private kaise होती है, कितना खर्चा आता है, कितने रुपए में, कहाँ से, कैसे और कब, कितने टाइम बाद हम गाड़ी परचेज करने के बाद private करवा सकते हैं या commercial करवा सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं आज आपको बताने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई गाड़ी आपकी लोन पे होते हुए private हो सकती है या नहीं हो सकती, हो सकती है। दूसरा पॉइंट कि भाई गाड़ी कितने टाइम बाद private करवा सकते हैं, आप गाड़ी परचेस करते ही private करवा सकते हैं, मतलब commercial नंबर अगर आपने करवा लिया उसके जस्ट बाद ही आप private करवा सकते हैं। तीसरा पॉइंट भाई कितना खर्चा आता है इसमें, तो खर्चा भाई आपकी गाड़ी के ऊपर डिपेंड करता है। आईडीवी इंश्योरेंस में जितनी वैल्यू होगी आपकी गाड़ी की उस पर आपका खर्चा डिपेंड करता है। मान लीजिए आपकी आईडीवी है पांच लाख, पांच लाख रुपए आपकी इंश्योरेंस में गाड़ी की वैल्यू है, तो आप खर्चा समझ के चलिए तीस हजार रुपए आपका लगेगा। कैसे मैं बताता हूँ। पांच लाख रुपए की जो आपकी आईडीवी है, यानी कि पांच लाख रुपए की जो आपकी गाड़ी की वैल्यू है, उस पांच लाख रुपए पे गवर्नमेंट लेती है पांच परसेंट का टैक्स। क्योंकि ध्यान दीजिएगा, जब हम commercial गाड़ी परचेज करते हैं कंपनी से तो उसमें हम हर साल रोड टैक्स पे करते हैं आरटीओ, लेकिन जो private गाड़ी होती है उसमें हम पंद्रह साल का या दस साल का डीजल के हिसाब से एक साथ पे करते हैं। तो जो बचे हुए साल हैं पांच परसेंट के हिसाब से उससे इंटू कर दीजिए, इतना खर्चा आपका मैंडेट है जो आपका जाएगा ही जाएगा। उसके बाद फाइल चार्ज वगैरह लगा के अप्रॉक्स आपका खर्चा उसके ऊपर उतना बैठ जाएगा। जैसे मान लीजिए पांच लाख है पच्चीस हजार, अब मान लीजिए तेरह साल बचे हुए हैं आपके, तो लमसम इक्कीस बाईस हजार आ जाएगा। दो चार हजार रुपया फाइल चार्ज जोड़ लीजिए तो पच्चीस हजार रुपए का आपका खर्चा है। ये चीज है। पहला पॉइंट मैंने आपको बताया, दूसरा बताया, तीसरा बताया। चौथा पॉइंट की भाई कितना टाइम लगता है, तो भाई इसमें टाइम लगता है अप्रॉक्स मान लीजिए आपकी यार एक मंथ के अप्रॉक्स में आपका काम हो जाएगा अगर आप खुद करवाते हो तो। लेकिन अगर आप दलाल वगैरह के थ्रू करवाते हो तो आपका वो दो महीने भी लग सकता है, ढाई महीने भी लग सकता है, और आप भी करवाते हो तो इन केस कभी कभी लग सकता है दो ढाई महीना, लेकिन वैसे एक से डेढ़ महीने के अंदर ये काम हो जाता है। अब बात आती है भाई पांचवा पॉइंट की, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगेगी और किसको जाके करवाना पड़ेगा। मैंडेट है कि भाई ओनर को जाके करवाना पड़ेगा या दलाल के थ्रू करवा सकते हैं, क्या सीन है। तो भाई सारे डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए गाड़ी के, जो अपने टैक्सी परमिट होते हैं, एमवी टैक्स होते हैं, जितने भी आपके टैक्स होते हैं गाड़ी के वो सारे कटे होने चाहिए, बाकायदा पेड होने चाहिए। अगर पेड नहीं है तो आपको दोबारा वहां पे करना पड़ेगा, तभी जाके आप काम करवा सकते हैं। दूसरी चीज जो काफी भाई गलत सोचते हैं कि भाई हमारा मान लो कि इस साल का सारा हमने टैक्स वगैरह पे कर रखा है, तो साल के एंड पे हम जाके private करवा लेते हैं गाड़ी, इस साल का तो खर्चा हमने दे ही दिया। नहीं भाई, आपके सारे डॉक्यूमेंट पेड होने चाहिए और दो से तीन महीने तक वैलिड होने चाहिए, जो टाइम पीरियड आपको private कराने के लिए लगता है। उसके बाद ही आपकी गाड़ी private हो सकती है। नहीं होंगे तो दोबारा आपको पे करना पड़ेगा अगली साल का। मान लीजिए मैं बाईस में private कराना चाहता हूँ और मेरे आज जाके अप्रैल में सारे डॉक्यूमेंट एक्सपायर हो गए और अब मैं private करवाना चाहता हूँ, तो मुझे एक साल का और पे करना पड़ेगा। दो अप्रैल तक मुझे और पे करने पड़ेंगे सारे टैक्स, तब जाके मैं गाड़ी private करवा सकता हूँ। अब बात आती है डॉक्यूमेंटेशन और खर्चा कितना है, तो चलिए जल्दी से उसे शुरू करते हैं। ज्यादा लंबी नहीं रखूंगा वीडियो, पॉइंट बाय पॉइंट समझना, बिकॉज वीडियो काफी पेचीदा है, मतलब वीडियो पेचीदा नहीं है, काम बहुत पेचीदा है, तो पॉइंट बाय पॉइंट समझना, खर्चा कितना आएगा, कहाँ कहाँ डॉक्यूमेंटेशन, और हरियाणा के हिसाब से मैं बता दूंगा काम कहाँ होता है, लगभग ऑल ओवर इंडिया वो सेम ही होता है, कोई टेंशन नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे मैं आपको बताता हूं, अगर आपकी गाड़ी पे लोन भी चल रहा है तब भी आप गाड़ी private करवा सकते हैं। दो एनओसी होती है, टू टाइप्स ऑफ एनओसी होती है, एक लोन क्लियर होने के बाद मिलती है, एक लोन क्लियर होने से पहले मिलती है, जो आपकी फाइनेंस कंपनी आपको प्रोवाइड करती है कि भाई आप गाड़ी commercial to private करवा सकते हैं, private to commercial करवा सकते हैं। तो दोनों ही कंडीशन में आपकी गाड़ी private हो जाएगी। ये सोचने की गलती ना करना कि गाड़ी पे जब तक लोन क्लियर नहीं होगा तब तक गाड़ी private नहीं करवा सकता। एनओसी मिलती है, हजार रुपए की पर्ची कटेगी आपकी। महिंद्रा एंड महिंद्रा का मैं अपना बता रहा हूँ, हजार रुपए की पर्ची कटी थी, मुझे एनओसी मिल गई थी। अभी भी मेरी गाड़ी पर लोन है और आपने थंबनेल देख लिया होगा, मेरी गाड़ी private हो चुकी है। तो भाई बात करते हैं उसके बाद क्या होगा। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, विदाउट एनओसी आपकी गाड़ी private के लिए नहीं जा सकती। गाड़ी की एनओसी होनी चाहिए, चाहे लोन क्लियर होने के बाद की, चाहे आपकी फाइनेंस कंपनी की तरफ से होनी चाहिए कि भाई हमें कोई इशू नहीं, इनकी गाड़ी आप private कर दो चाहे commercial कर दो, आपके ऊपर है। इसके बाद आती है आपकी गाड़ी के सारे डॉक्यूमेंटेशन क्लियर होने चाहिए, आपकी गाड़ी पे कोई चालान नहीं होना चाहिए, आपकी गाड़ी का कोई चालान कोई भी केस नहीं होना चाहिए एक्टिव, सारी चीजें आपकी पेड होनी चाहिए। तो फिर उसके बाद आप एनओसी लेके गाड़ी की और सारे डॉक्यूमेंट्स गाड़ी के लेके आप अपने कोर्ट में जाओगे, जो भी आपका कोर्ट होगा नियर बाई, जैसे गुड़गांव का है राजीव चौक पे, वैसे आप जाओगे और वहां जाके आपका काम स्टार्ट हो जाएगा। दलाल के थ्रू आप काम करवाते हो तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो कि मैंने करवाया था, लेकिन टाइम लगे थे दो से ढाई महीने और खर्चा आया था चालीस हजार। लेकिन खर्चा कितना होना चाहिए था, खर्चा होना चाहिए था मेरा पच्चीस से तीस हजार, जो कि मुझे पता था और जो मुझे दलाल ने दिखाया भी, क्योंकि वो मेरा दोस्त ही था, उसने बताया दिखाया कि भाई ये देख पच्चीस तीस हजार रुपया खर्चा आया है, लेकिन उसने भी किसी और से काम करवाया था तो चालीस हजार रुपए मुझे पे करने पड़े, मेरे दस से बारह हजार रुपए ऊपर लग गए। आप चाहो तो करवा सकते हो, ना चाहो तो खुद करवा लो भाई, आपकी गाड़ी बहुत सस्ते में private हो जाएगी, कोई इशू नहीं, चालीस पचास हजार कहीं नहीं लगते। उसके बाद बात आती है आपके भाई डॉक्यूमेंट सारे रेडी हैं, एनओसी रेडी है, अब आप कोर्ट में जाओगे, आप जाओ चाहे दलाल जाए, दलाल का मैंने बताई दिया आपको, फिर तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आप जाते हो तो फिर क्या होगा, सबसे पहले होगा आपका परमिट सरेंडर। परमिट सरेंडर होगा आपका जहां एमवी टैक्स कटता है वहां जाके आपका परमिट सरेंडर होगा। परमिट सरेंडर होने के बाद आपको एक हफ्ते बाद या डेढ़ हफ्ते बाद आपकी एनओसी मिल जाएगी। एनओसी मिलने के बाद क्या होगा, <clears throat> इसमें एनओसी का बहुत खेल है, ध्यान दीजिएगा। हर जगह एनओसी चाहिए। गाड़ी जब आप लेके जाओगे private करवाने तब एनओसी कंपनी की तरफ से, या फिर आपका लोन क्लियर हो तो वो। उसके बाद परमिट सरेंडर का एनओसी चाहिए। उसके बाद आपकी जाएगी गाड़ी गुड़गांव कोर्ट के हिसाब से थर्ड फ्लोर पे, फिफ्थ फ्लोर से आपकी फिफ्थ फ्लोर पे आपका आरटीओ सरेंडर हो जाएगा। उसके बाद आपकी फाइल आएगी थर्ड फ्लोर पे। थर्ड फ्लोर पे आपकी फाइल आने के बाद उसके बाद आपकी फाइल जाएगी थर्ड फ्लोर पे। थर्ड फ्लोर पे आपकी फाइल जाएगी कन्वर्जन के लिए। कन्वर्जन में भी आपको एक एनओसी मिलेगी। कन्वर्जन के लिए फाइल तीसरे फ्लोर पे जमा होती है। उसके बाद दोबारा फिफ्थ फ्लोर पे साइन होने के लिए जाएगी। उस बीच में फाइल गायब भी हो जाती है, मेरी भी हुई थी, पर वो सर काफी बढ़िया थे। थर्ड फ्लोर पे जो बैठते हैं उन्होंने तुरंत फाइल बनाई, तुरंत ऊपर से साइन करवाया और मेरी एनओसी निकाल के दे दी थी। तीसरी एनओसी आ गई। उसके बाद आपकी जो commercial गाड़ी होती है, उसके सारे डॉक्यूमेंट सीज हो जाते हैं। उसकी ना आपके पास आरसी बचेगी, ना कुछ बचेगा, सारी चीजें चली जाएगी आपकी। उसके बाद आपकी गाड़ी रह जाती है टेम्परेरी नंबर। टेम्परेरी नंबर रह जाती है, मतलब टेम्परेरी नंबर आपको मिलेगा नहीं, लेकिन आपकी गाड़ी का कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं होगा और ना कोई लिखित में सर्टिफिकेट होगा कि भाई ये गाड़ी commercial to private हो रही है। उसके बाद आप आ जाओगे नीचे हॉल नंबर टू या वन है शायद, जो लाइसेंस वाला हॉल है, गुड़गांव वाले बंदे समझ गए होंगे। उस लाइसेंस वाले हॉल में आ जाओगे, वहाँ पे आपकी फिर दोबारा registration, री registration स्टार्ट होगी। पहली registration होगी बारह या तेरह नंबर काउंटर पे, वहाँ पे आपकी registration होगी। आपकी सारी जैसे आरसी में जो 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 चीजें मैंडेटरी होती है वो सारी चीजें वहाँ चढ़ेगी, आपका नाम पता सारी चीजें जो भी आरसी में होगी। उसके बाद आपका फिर जाएगा दोबारा एक और काउंटर पे, उसी हॉल में जाएगा, वहाँ पे आपकी ये फीस कटेगी जो मैंने आपको बताई आईडीवी वाली। आईडीवी का सीधा सीधा सीन आप समझ गए, जितनी आपकी वैल्यू है गाड़ी की, जितनी वैल्यू है आपकी, उस पर पांच परसेंट टैक्स और जितने साल आपके बचे हैं, मान लो मेरी गाड़ी को बचे हैं दस साल, तो मान लो पच्चीस हजार रुपए, पांच लाख के हिसाब से पांच परसेंट और पच्चीस हजार निकला, तो दस साल में उसे डिवाइड कर दो, जितना निकलेगा उतना भाई आपका जाएगा। जैसे मान लो अठारह हजार जाए, सत्रह हजार जाए, उसके बाद दो तीन हजार रुपए आपका खर्चा, तो इक्कीस बाईस हजार में आपकी गाड़ी private हो जाएगी। किसी की आईडीवी मान लो गाड़ी की वैल्यू सिर्फ एक लाख रुपए है, तो भाई पांच परसेंट से कितना हुआ, पांच हजार रुपए। पांच हजार रुपए पे मान लो भाई मेरे बचे ही दस साल है, तो कितना जाएगा, दो ढाई हजार रुपए, आपकी गाड़ी सात आठ हजार रुपए में private हो जाएगी। नहीं लगते भाई तीस चालीस हजार रुपए, कैसे भी नहीं लगते, कहीं से भी नहीं लगते। उसके बाद भाई फिर आपकी टैक्स कटेगा। टैक्स कटने के बाद तुरंत आपको नंबर प्रोवाइड हो जाएगा गाड़ी का। सॉरी, उससे पहले आपकी गाड़ी जाएगी सेक्टर छियासी आरटीओ में पास होने के लिए। गाड़ी पास होने के लिए जाएगी, पासिंग पे जाएगी, लेकिन वो commercial वाली पासिंग नहीं होगी, private वाली पासिंग होगी। वहाँ जाएगी गाड़ी आपकी सेक्टर छियासी में, वो तुरंत वहाँ से आपको पासिंग करके दे देंगे, वो भी एक एनओसी प्रोवाइड कराएँगे। उसके बाद आके आपका टैक्स कटेगा। टैक्स कटते ही आपको आपकी गाड़ी की आरसी नंबर मिल जाएगी। आरसी नंबर मिलते ही और आरसी नंबर मिलते ही आपका सारा काम खत्म। उसके बाद आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपकी आरसी आ जाएगी आपके घर पे, एड्रेस पे आपकी आरसी आ जाएगी। दलाल के थ्रू कराया तो दलाल आपको आरसी दे देगा। मेरे दलाल ने मुझे आरसी दी थी भाई, मैं टेंशन नहीं लेना चाहता था, मैंने दलाल से काम करवाया था क्योंकि इतना टाइम नहीं था कि मैं कोर्ट भागूं, एक डेढ़ महीने का प्रोसेस है पूरा करूँ। लेकिन जो भाई कराना चाहता है तो भाई आपके दस से पंद्रह हजार रुपए आराम से सेव हो जाएँगे अगर दलाल के थ्रू नहीं करवाते तो। उसके बाद भाई बात आती है नंबर प्लेट की। नंबर प्लेट में भी इसमें बहुत पंगा है। मैंने कंपनियों से नंबर प्लेट बनवाने की कोशिश करी, हर तरीके से नंबर प्लेट बनवाने की कोशिश करी, नंबर प्लेट नहीं बनी। नंबर प्लेट आपकी कोर्ट से ही बनेगी या फिर कोई बाहर से कंपनी वाले ने मुझे नंबर प्रोवाइड करा था, एक नोएडा के बंदे का। यहाँ मैं पालम विहार गुड़गांव में रहता हूँ। मैंने नोएडा से नंबर प्लेट बनवाई थी, द्वारका का एक शोरूम है, वहाँ से मुझे नंबर मिला था उनका, उन्होंने मेरी नंबर प्लेट बना के दी थी। कोर्ट में उस टाइम नंबर प्लेट बन नहीं रही थी, कोई हड़ताल चल रही थी और शोरूमों ने मना कर दिया था कि हम नंबर प्लेट नहीं बनाते। एचएसआरपी आप बोलोगे साइड से क्यों नहीं बनवाई। दो 19 के बाद की जो गाड़ियाँ भाई, वहाँ से एचएसआरपी नहीं मिलेगी नंबर प्लेट। मेरी 2019 के बाद की गाड़ी है, मतलब 19 एंड की है और 19 जून से पहले की वहाँ बन सकती है एचएसआरपी। तो इस वजह से मेरी वहाँ भी नहीं बनी थी, तो मुझे नोएडा से बनवानी पड़ी थी। इस बात का खास ख्याल रखना कि आपको नंबर प्लेट बाहर से या कोर्ट से ही बनवानी पड़ेगी, वो आप देख लेना बनती है या नहीं बनती। और भाई आपका सिक्स्थ पॉइंट सिक्स्थ पॉइंट ये है कि काफ़ी भाई सोच रहे होंगे कि चलो टैक्स वगैरह तो सारे कैंसिल हो गए, सारी चीज़ें कैंसिल हो गई, तो commercial to private हो गई गाड़ी, तो उसमें फिर टैक्स वगैरह की तो कोई ज़रूरत है नहीं, लेकिन इंश्योरेंस मेन है। जैसे मान लो भाई अभी मेरी गाड़ी के सारे डॉक्यूमेंटेशन को छः महीने बचे हुए हैं, तो इंश्योरेंस को भी छः महीने बचे हुए हैं। अब इंश्योरेंस गाड़ी मान लो commercial to private हो गई तो फिर वो इंश्योरेंस खरा, खराब हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। नहीं, मेरी गाड़ी जब private हुई थी तो मुझे भी ऐसा ही लग रहा था, लेकिन मेरी को सिर्फ एक महीना रह रहा था सारे सारे डॉक्यूमेंटेशन को, जो एच आर पचपन वाले थे या फिर जो भी मान लो एक साल कंप्लीट होने में एक महीना रह रहा था। तो मेरा जो इंश्योरेंस था ना, इस चीज़ पर खास ख्याल रखना, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। वो इंश्योरेंस आपका कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। जब मैंने एम परिवहन पर चेक करा तो मेरा इंश्योरेंस वैलिड दिखा रहा था, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आरसी आपकी आ गई, इंश्योरेंस आपका कैरी फॉरवर्ड हो ही जाता है। बाकी सारे डॉक्यूमेंटेशन से आपको टेंशन है नहीं, क्योंकि गाड़ी private हो गई तो वो तो भले वो सारे कैंसिल हो गए, उनकी आपको जरूरत है नहीं। बचा सिर्फ क्या, बचा सिर्फ आपका पॉल्यूशन। पॉल्यूशन नंबर प्लेट आने के बाद लगेगा, तो उसके लिए आपके पास नई आरसी होती है, तो आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आराम से, कोई इशू वाली चीज़ नहीं है, ठीक है भाई। लगभग मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, अगर कुछ भूल गया हूं तो कमेंट बिलो, और भाई प्लीज यार भाई को सपोर्ट करो। 98% बंदे नॉट सब्सक्राइब्ड <laughs> बिना देख के वीडियो चले जाते, SUBSCRIBE नहीं करते, SUBSCRIBE कर लो यार, वीडियो को LIKE करना। अगर और कोई नॉलेज चाहिए हो, नॉलेजेबल वीडियो और कोई चाहिए हो या फिर किसी और चीज़ पे वीडियो चाहिए हो, कमेंट बिलो, इंस्टाग्राम पे मैसेज करना मुझे। ठोक दो लाल बटन को, ठोक दो और बेल आइकन भी दबा देना, प्लीज <laughs> सपोर्ट करो। चलो भाई मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया सी वीडियो में। Till then bye bye, have a take care.